Hello friends, welcome to my new video. तो आपने पिछले वीडियो में देखा वाटर सर्किट और फ्लो गैस सर्किट या फ्लो गैस पाथ या वाटर पाथ। तो इस वीडियो में समझने वाले हैं एयर पाथ। एयर जो होता है उस वो फर्नेस में किस वे से जाता है, किस पाथ से, किस सर्किट से जाता है, तो उस इस वीडियो में समझने वाले हैं एयर पाथ या एयर सर्किट। तो आइए शुरू करते हैं। करते हैं। तो जो एयर पाथ होता है वो सोर्स ऑफ जो एयर होता है वो एटमॉस्फेयर से हम एयर लेते हैं by the F D fan. F D fan जो होता है फोर्स ड्राफ्ट फैन होता है। तो फोर्स ड्राफ्ट फैन का जो यूज करते हैं वो कंबस्चन कराने के लिए, फ्यूल फर्नेस में कंबस्चन कराने के लिए जो भी एयर रिक्वायरमेंट होती है उसको हम फुलफिल करने के लिए एफ डी फैन के थ्रू एटमॉस्फेयर से एयर लेते हैं और उस एयर को पास कराते हैं कंबस्चन चैम्बर में। तो उस एयर को पास कराते हैं कंबस्चन चैम्बर में। तो जो एयर एटमॉस्फेयर से जाता है वो एफ डी फैन के थ्रू जाता है, एफ डी फैन के थ्रू जाता है एयर प्रीहीटर में। तो आपको पिछले वीडियो में बताया गया था कि एयर प्रीहीटर क्या होता है। एयर जो एयर प्रीहीटर होता है वो सेल एंड ट्यूब टाइप का होता है। तो जो फ्लू गैस होती है, जो फर्नेस से फ्लू गैस निकल रही है वो एयर प्री एयर प्रीहीटर के सेल में जाएंगी और एयर प्रीहीटर के ट्यूब में जाएंगी। जो भी फ्लू गैस फर्नेस से निकल रही है वो एयर प्रीहीटर के ट्यूब से होकर जाएंगी और जो सेल में एयर जाएगी, एफडी के थ्रू जो एयर जा रही है एटमॉस्फेयर से, वो सेल में जाएगी। तो उससे क्या होगा, जो एयर होगी वो हीट एनर्जी को, फ्लू गैस के हीट एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगी और एयर के टेम्परेचर को राइज करेगी। तो एयर को टेम्परेचर को राइज इसलिए करते हैं, अगर मान लीजिए कोल्ड एयर अगर हम फर्नेस में भेजें बर्निंग कराने के लिए या कंबशन कराने के लिए, तो उससे क्या होता है, जो फ्यूल की जो इग्निशन टेम्परेचर लाने में हमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। इग्निशन टेम्परेचर किसी किसी का बहुत ज़्यादा होता है, तो उसके लिए हमें इग्निशन टेम्परेचर लाने के लिए कोल्ड एयर के थ्रू बहुत ज़्यादा टाइम डिले हो जाएगा। इसके बाद बहुत ज़्यादा टाइम डिले हो जाएगा, जिससे स्टीम प्रोडक्शन या प्रोडक्टिविटी भी कम हो जाएगी, जिससे बॉयलर की एफिशिएंसी भी कम हो जाएगी। तो इसीलिए जो एयर, जो फ्लू गैस होता है उसके हीट को यूटिलाइज़ करने के लिए एयर प्री हीटर लगाते हैं, जिसके ट्यूब में से फ्लू गैस जाए सर्कुलेट होगी और सेल में से सेल में एयर सर्कुलेट होगा, जो एयर उसकी हीट एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा और एयर को हीट होगा, एयर टेम्परेचर राइज होगा, तो वो उसको हम फर्नेस में कंबशन चैम्बर कंबशन के लिए भेजते हैं, फ्यूल के कंबशन के लिए। उससे अच्छे से बर्निंग होती है, इग्निशन टेम्परेचर हम जल्दी ला पाते हैं, इंप्रूव कर पाते हैं, जिससे बॉयलर की एफिशिएंसी भी इम्प्रूव होती है। इसके बाद एफ डी फैन के बाद जो एयर प्रीहीटर से एयर जा रही है उसमें दो टैपिंग किया जाता है। तो पहला टैपिंग होता है पी ए फैन का, मीन्स प्राइमरी एयर फैन।
फोर्स ड्राफ्ट फ़ैन से जो भी एटमॉस्फेयर से हम एयर ले रहे हैं उसको एयर प्रीहीटर में हीट करने के लिए भेज रहे हैं by the flue gas energy. इसके बाद उसको हम भेज रहे हैं फर्नेस में। तो इसके बीच में जो टैपिंग होती है वो प्राइमरी एयर फ़ैन की होती है। प्राइमरी एयर फ़ैन का यूज इसलिए होता है कि जो भी फ्यूल हम यूज़ कर रहे हैं उस फ्यूल को कन्वे करने के लिए या ले जाने के लिए फर्नेस तक उस वहाँ पे एक नोजल लगा होता है जिसके नोजल के थ्रू स्प्रे करता है फ्यूल को कंबशन चैम्बर में। तो प्राइमरी एयर फ़ैन का यूज इसलिए किया जाता है ताकि फ्यूल को कन्वे कर सके फर्नेस तक। प्राइमरी एयर फ़ैन जो होता है टोटल एयर का थर्टी परसेंट एयर यूज कर लेता है। मीन्स एटमॉस्फेयर एटमॉस्फेयर से जो भी एफडी फ़ैन एयर ले रहा है उसका टोटल एयर का thirty percent primary air fan use कर लेता है for the convey the coal. इसके बाद जो दूसरा फ़ैन होता है वो सेकेंडरी एयर फ़ैन होता है। तो सेकेंडरी एयर जो फ़ैन लगाया जाता है वो इसलिए लगाया जाता है क्योंकि टर्बुलेंस क्रिएट करने के लिए, और दूसरा ये होता है कि कंबस्शन के लिए, फ्यूल के कंबस्शन के लिए, और दूसरा टर्बुलेंस क्रिएट करने के लिए। तो ये भी टोटल एयर का थर्टी परसेंट एयर यूटिलाइज कर लेता है एफडी फ़ैन से। तो कंबस्शन कराने के लिए जो भी three things requirement most important thing होती हैं वो ये होती हैं। तो सबसे पहला होता है कंबस्शन कराने के लिए सबसे पहला जो थिंग होता है थिंग होता है वो फ्यूल होता है। तो फ्यूल हम कोई भी यूज़ कर रहे हैं, मान लीजिए कोल यूज़ कर रहे हैं, ऑयल यूज़ कर रहे हैं या नेचुरल गैस यूज़ कर रहे हैं, तो जिस फर्नेस में जो भी फ्यूल यूज़ कर रहे हैं वो फ्यूल की रिक्वायरमेंट कितनी है, उसको बर्निंग कराने के लिए क्या क्या चाहिए, ये सब डिसाइड होता है। इसके बाद दूसरा थिंग जो होता है वो ऑक्सीजन होता है। ऑक्सीजन, तो फ्यूल को कोई भी फ्यूल हो उसको बर्न कराने के लिए ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि जो एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन होती है तो एटमॉस्फेयर में जो जो गैसेस होती हैं वो कौन कौन सी एटमॉस्फेयर में जो गैसेस होती हैं, मान लीजिए 78% नाइट्रोजन होता है by volume, by volume 78% nitrogen होता है। तो नाइट्रोजन का यूज हम बर्निंग के लिए नहीं करते हैं क्योंकि ये नॉन रिएक्टेबल होता है और ये इसका कोई यूज नहीं होता है। इसके बाद जो 21% होता है वो ऑक्सीजन होता है। तो ऑक्सीजन का रिक्वायरमेंट होता है फ्यूल को बर्न कराने के लिए, ये भी बाई वॉल्यूम होता है। और एटमॉस्फेयर में 77% होते हैं नाइट्रोजन बाई वेट और 23% होता है ऑक्सीजन बाई वेट। तो आपने देखा कि एटमॉस्फेयर में जो गैसेस होती हैं वो 78% नाइट्रोजन होता है बाई वॉल्यूम, 21% ऑक्सीजन होता है बाई वॉल्यूम और 1% अदर गैसेस होती है। तो 77% नाइट्रोजन बाई वेट होता है, 23% ऑक्सीजन बाई वेट होता है। तो इसी ऑक्सीजन का यूज़ हम करके फ्यूल को बर्न कराते हैं कंबशन चैम्बर में। और जो तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग होता है वो थ्री टीज़ होता है। थ्री टीज़ का मतलब ये हुआ कि टाइम, टेम्परेचर and turbulence. Time, temperature, turbulence. तो जो ये एयर पाथ हो गया तो एफडी फैन से हम एयर प्रीहीटर में भेज रहे हैं। एयर प्रीहीटर से जो एयर हीट होगा बाय द फ्लू गैस वो फर्नेस में कंबस्शन के लिए जा रहा है। तो कंबस्शन के लिए जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स होता है, सबसे पहला होता है फ्यूल होता है, कौन सा फ्यूल हम यूज कर रहे हैं, कितने जीसीबी का है। इसके बाद ऑक्सीजन हो, फ्यूल जो बर्न होगा वो ऑक्सीजन के थ्रू ही बर्न होगा, कितना ऑक्सीजन की हमें रिक्वायरमेंट होती है उससे हम डिसाइड कर पाते हैं कि हमारा फ्यूल कैसा जल रहा है। इसके बाद बर्निंग कैसे हो रही है। और इसके बाद जो तीसरा थिंग होता है वो थ्री टीज होता है। थ्री टीज मतलब यह होगा, फर्स्ट टी ये हो गया टाइम, दूसरा टी जो होगा टेम्परेचर और तीसरा टी टर्बुलेंस। तो टाइम, टेम्परेचर और टर्बुलेंस, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से समझेंगे, डिटेल से समझेंगे कि टाइम, टेम्परेचर, टर्बुलेंस की रिक्वायरमेंट क्यों होती है और जो भी हमारा कंबस्शन के लिए जो रिक्वायरमेंट है उसको हम अच्छे से वीडियो में समझेंगे। इसमें हमने देखा कि प्राइमरी एयर फैन और सेकेंडरी एयर फैन लगाया जाता है। प्राइमरी एयर क्या क्या करता है कि जो भी कोल होता है या फ्यूल, फ्यूल होता है उसको कन्वे करने के लिए यूज़ किया जाता है फर्नेस में। इसको जो सेकेंडरी एयर होता है, सेकेंडरी एयर का पहला जो वर्क होता है वो टर्बुलेंस होता है, टर्बुलेंस क्रिएट करना। तो टर्बुलेंस कैसे क्रिएट करता है उसको हम नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। जो और इसके बाद है कंबस्शन के लिए यूज होता है बर्निंग के लिए। तो बर्निंग के लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट होती है वो ऑक्सीजन की होती है। तो हमने देखा कि बाई वॉल्यूम कितना एटमॉस्फेयर में है, ऑक्सीजन 21% है और बाई वेट अगर देखें तो 23% ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर में होता है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।